हेलो फ्रेंड, मैं प्रीति अपने YouTube channel Priti Singh Aao Seekho में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, ये दो मीटर हमारे पास कपड़ा है और आज हम आपको suit ki full cutting करना बताएंगे, जिसमें आपको हम वेल बाजू की भी कटिंग करना बताएंगे और गले की भी कटिंग करेंगे, कैनवास पे गला कैसे काटते हैं वो भी बताएंगे। इस वीडियो में हम आपको पूरी कटिंग बताएंगे, लेकिन आप वीडियो लास्ट तक देखना। तो सबसे पहले फ्रेंड, हम अपने सूट कुर्ती की लंबाई लेंगे। तो लंबाई अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जितना भी आपको पसंद है। यहाँ हम चौवालीस इंच लंबाई रखेंगे। ये चालीस इंच पे हमारी कुर्ती आएगी, चार इंच हमने इसमें स्टार्ट किया है। उसके बाद हम शोल्डर लेंगे। शोल्डर हम लेंगे साढ़े छः इंच। तो साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि ये बोट नेक बनाएंगे। अगर हम डीप नेक बनाते हैं तो छः से साढ़े पाँच इंच तक ही शोल्डर रखते हैं। सात इंच हम आर्मोल रखेंगे, वेस्ट रखेंगे हम चौदह इंच पे और हिप रखेंगे हम उन्नीस इंच पे। तो इस तरह से हम इसका मार्जिन रख लेंगे। इसके बाद हम स्केल की मदद से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। हमने जहाँ जहाँ निशान लगाया है उसी सेंटर में हम सीधी लाइन एक ड्रॉ कर लेंगे फ्रेंड। और इसके बाद दो इंच हम नीचे भी सेम स्केल, अगर आपकी स्केल चौड़ी है तो आप उसी के हिसाब से दो इंच नीचे तक एक लाइन और ड्रॉ कर लीजिएगा। और इसके बाद हम आधा इंच ऊपर हमने साढ़े छः इंच रखा था, नीचे हम छः इंच पे निशान लगाएंगे क्योंकि यहाँ जो हमारा आगे का पार्ट होता है वो हल्का सा गहरा होता है, तो नीचे की साइड हल्का सा हम डाउन रखते हैं आधा इंच जितना। तो इस तरह से हमने लाइन को ड्रॉ कर लिया है। और अब हम आपको चेस्ट का माप लेना बताते हैं। तो ये छत्तीस इंच की कुर्ती है, तो इसका चौथा भाग होगा नौ इंच और इसमें डेढ़ इंच हम मार्जिन रखेंगे। सेम नीचे भी हम वही मार्जिन रखेंगे। और इसके बाद हम वेस्ट का मार्जिन रखेंगे। तो वेस्ट है हमारा चौंतीस इंच, उसका चौथा भाग होगा साढ़े आठ इंच, यहाँ भी हम डेढ़ इंच का मार्जिन रखेंगे। और हिप सेम है तो साढ़े नौ इंच, नौ इंच रखेंगे और यहाँ भी हम डेढ़ इंच मार्जिन रखेंगे फ्रेंड। और इस तरह से हमारा निशान लग के कंप्लीट हो गया है। और इस तरह से हम एक दूसरे में मिला देंगे अपने सारे डॉट को। तो आप देख सकते हैं कुर्ती की कटिंग करना बहुत ईजी है, बहुत ईजिली तरीके से आप कुर्ती, कुर्ती की कटिंग कर सकते हैं। और यहाँ हम अब आर्म होल की गुलाई देंगे तो हम आगे के पार्ट में एक इंच का रखेंगे और पीछे डेढ़ इंच रखेंगे। इस तरह से हम इसका निशान लगा लेंगे फ्रेंड। तो अब अब हम इसकी गुलाई दे देंगे। तो गुलाई भी हम, अगर आपके पास स्केल है राउंड वाली तो आप उससे दे सकते हैं, नहीं तो इस तरह से आप अपने हिसाब से गुलाई इस तरह से दे सकते हैं। हमने कुर्ती की आर्म होल की जो गुलाई है वो इस, इस तरह से दी है। तो हमारा ये निशान लग के कंप्लीट हुआ। अब हम बॉटम का निशान लगाएंगे। तो बॉटम स्ट्रेट कुर्ती रखेंगे तो साढ़े नौ इंच पे ही निशान लगाएंगे फ्रेंड, आधा इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। और इसके बाद ये इसी तरह से हम नीचे साढ़े नौ इंच पे हर जगह निशान लगा देंगे और एक इंच हम आगे मार्जिन के लिए रखेंगे। तो फ्रेंड आप एक से डेढ़ इंच फोल्ड करने के लिए रख सकते हैं, आपको जितना चौड़ा या पतला चाहिए। तो यहाँ हमने एक इंच ही रखा है। तो इस तरह से हमारा कुर्ती का निशान लग के कंप्लीट हो गया है और बहुत ईजी तरीके से लगा हुआ है। और यहाँ हम आपको दो इंच ऊपर से फोल्ड करने के लिए भी निशान लगा दे रहे हैं क्योंकि सीधा हमने लंबाई चौवालीस इंच ले, उसमें से सिलने के बाद हमारी जो कुर्ती होगी चालीस इंच की कंप्लीट होगी फ्रेंड। यहाँ हम तीन इंच गला रखेंगे और चार इंच डीप रखेंगे क्योंकि हम यहाँ boat neck कुर्ती बनाएंगे। बोट नेक में हम नीचे एक राउंड डिजाइन भी बनाएंगे फ्रेंड। तो आप वीडियो को पूरा देखना। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं फ्रेंड तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। और इस तरह से हम एक बॉक्स और बनाएंगे क्योंकि ये गले की हमने पूरी लंबाई रखी थी और चार इंच पे हमने गोलाई दी है और नीचे जो हमारे पास दो इंच बच रहा है यहाँ हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो हम इस पर कपड़े पे कटिंग नहीं करेंगे फ्रेंड्स, सिर्फ आपको शेप बता रहे हैं कि हम इस तरह से पैटर्न बनाएंगे। हम आपको कैनवास पे कटिंग करना बताएंगे कि हम कैसे गले की कटिंग करेंगे। तो आप वीडियो पे बने रहिएगा और हम इसी वीडियो में आपको गले की भी कटिंग करना बताएंगे, कैनवास पे गला कैसे काटते हैं। तो हमारा निशान लग के कंप्लीट हो गया है और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना। अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप हमें क्लियर ज़रूर करना, आप हमसे पूछ के क्लियर करेंगे तो हम आपको ज़रूर उसका आंसर देंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड इस तरह से हमने जैसे निशान लगाया था सेम उसी तरह इसकी कटिंग कर लेंगे और आपको इसमें कुछ कम या ज़्यादा नहीं करना है फ्रेंड। तो आप इस तरह से इजीली kurti ki cutting कर सकते हैं। और ये देखिए हमारी कुर्ती कट के कंप्लीट हो गई है। अब हम आगे के पार्ट में थोड़ी सी गुलाई देंगे, जो हमने हाफ इंच का निशान लगाया था उसकी गुलाई देंगे। तो इस तरह से हम पीछे के पार्ट को अंदर को फोल्ड कर देंगे और यहाँ हम यहाँ हमने जैसे निशान लगाया था सेम उसी प्रोसीजर में हम यहाँ गुलाई दे देंगे। तो ये देखिए हमारी गुलाई लग के कंप्लीट हो गई है। और अब हम आपको बाजू की कटिंग करना बताएंगे फ्रेंड। तो ये हमारी कुर्ती कट गई है और अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। तो ये हमारे पास बाजू कटिंग करने के लिए तो बाजू कटिंग करने के लिए फ्रेंड हमने कपड़े को टू फोल्ड किया है। अब हम इसके बाद इसको फोर फोल्ड करेंगे। ये देखिए हमने फोर फोल्ड कर दिया है। फोर फोल्ड करने के बाद हम यहाँ से कपड़े को सीधा कर लेंगे। उसके बाद हम स्लिप की लंबाई लेंगे, बाजू की लंबाई लेंगे। तो लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ हमने चौदह इंच पे लंबाई रखा है और पाँच इंच ये हम फिटिंग का रखेंगे। तो आप ये चीज़ अपने अकॉर्डिंग अपने कुर्ती के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ से हम ढाई इंच नीचे डाउन कर लेंगे फ्रेंड। और उसके बाद हम ये हमेशा आपको बताएं कि हम कुर्ती से नाप लेके ही जो है आस्तीन की जो गोलाई होती है वो लेते हैं। तो यहाँ ये आया है साढ़े नौ इंच और नौ इंच पे हम कटिंग करेंगे। हाफ इंच ऊपर से शोल्डर ज्वाइंट हो जाता है। तो इस तरह से हम नौ इंच पे एक निशान लगा देंगे फ्रेंड। और आठ इंच दो हमने दो इंच नीचे से रखा था, वहाँ हम आठ इंच पे निशान लगाएंगे और इस तरह से दो लाइन ड्रॉ कर लेंगे। बस इसी में हमें एकदम सिंपल सा बॉक्स बना लेंगे। और बॉक्स बनाने के बाद हम इस यहाँ kurti ki cutting करेंगे फ्रेंड। तो इस तरह से हमने डेढ़ इंच यहाँ बढ़ा भी दिया है। तो आप ये देख सकते हैं हमने निशान किस तरह से लगाया है। और ये हमारी फिटिंग की लाइन है, ये हमारा मार्जिन है जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है। तो ये kurti ki cutting भी हो गई, बाजू की भी कटिंग हो गई फ्रेंड। यहाँ से हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा इसमें भी रख दिया है। ये देखिए हमारा ये नौ इंच पे आया है और अब हम इसकी भी कटिंग कर लेंगे फ्रेंड।
और हमने जैसे निशान लगाया था फ्रेंड, हम कटिंग भी उसी तरह से करेंगे। तो ये बहुत ही आसान है। तो अब हमने इसकी कटिंग कर दी है फ्रेंड और बहुत ही आसान तरीके से इसकी कटिंग भी हो गई। तो हमारी बाजू भी कटिंग, इसमें हम बेल बाजू बनाएंगे। तो बेल बाजू कटिंग करने के लिए भी हम आगे इसी वीडियो में आपको बताएंगे। तो इस वीडियो में हमने सूट की पूरी कटिंग बताई है फ्रेंड, फुल कटिंग बताई है। और यहाँ से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे और ये जो हमारे पास फोर फोल्ड का कपड़ा है बस इसी को हम ले लेंगे यहाँ से। तो आप देख सकते हैं ये हमारा कपड़ा है फोर फोल्ड और इसको हमने डबल किया है। और इस तरह से आपको दिखा दें कि ये देखिए फोर फोल्ड है और इस तरह से इसको हम एट फोल्ड कर देंगे तो ये हमारे दोनों आस्तीन की जो बाजू होगी वो निकल जाएगी फ्रेंड। और यहाँ बाजू में जो हम वेला स्लीव्स बनाते हैं उसमें साइड सिलाई नहीं होती है। सबसे पहले हम बाजू की लंबाई लेंगे लेंगे फ्रेंड। तो आप जितना भी लंबा रखना सकते हैं आप रख सकते हैं। तो यहाँ हमने साढ़े छः इंच इसकी लंबाई रखी है। तो इसी तरह से हम इसकी गुलाई ले लेंगे और ये हम चारों तरफ से इसकी गुलाई इसी तरह से साढ़े छः इंच पे कर देंगे और इस तरह से हम यहाँ ऐसे इसकी गुलाई देकर इसको गोल कर देंगे। तो ये हमारी वेल स्लीव्स बोली जाती है फ्रेंड। और इसके बाद अब यहाँ से हम ढाई इंच इसका भी निशान लगाएंगे जो ऊपर जो हम बाजू को ज्वाइन करेंगे। तो क्योंकि ढाई इंच हम इसके लिए लगाएंगे फ्रेंड, क्योंकि ये जो हमारे बाजू है वो हमारा राउंड बाजू है तो ये और ये कपड़ा फोर फोल्ड है। तो इस तरह से हमने अगर पाँच इंच की आस्तीन रखी है तो हम ढाई इंच ही रखेंगे फ्रेंड। और इस तरह से हमने इसकी भी गुलाई दे दी। तो और आप इस तरह से आस्तीन को फोर फोल्ड करके ऐसे इसके माप ले सकते हैं। तो हमने जैसे लिया है बस हम अब हमारा ये वेल स्लीव्स भी कट गया है फ्रेंड। इसकी भी हम कटिंग करके आपको दिखा देते हैं और कटिंग करके हम ओपन करके भी दिखाते हैं कि ये कैसे शेप में आता है। तो ये देखिए हमने इसकी कटिंग कर ली है और कटिंग करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारी स्लीव्स है और ये हमारी आस्तीन है। तो सबसे पहले हमने आस्तीन को ओपन किया है और यहाँ से हम आधा इंच जो हाफ इंच का हाफ इंच होता है यहाँ हमने आस्तीन की गुलाई दे दी हूँ। और गुलाई देने के बाद फ्रेंड हम आस्तीन को अभी आपको खोल के दिखाते हैं। ये देखिए हमारी ये पूरी राउंड आस्तीन है। तो बहुत ही सुंदर सूट बनेगा फ्रेंड, आप इसकी पूरी कटिंग ज़रूर करिएगा। और अब हम आपको नेक कटिंग करना बताएंगे। तो हम नेक की चौड़ाई रखेंगे तीन इंच और इसका डीपनेस रखेंगे चार इंच, साढ़े चार इंच जितना रखेंगे। अगर आप रखना चाहें तो पाँच इंच तक रख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ से हम इसको एक बॉक्स बना लेंगे फ्रेंड। बॉक्स बनाने के बाद इसमें हमें गोल गले का इस तरह से राउंड दे देंगे और इसके बाद एक इंच जितना हम बाहर से इसकी गुलाई दे देंगे फ्रेंड। बाहर से गुलाई देने के बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे और नीचे हम दो इंच का एक पैटर्न बनाएंगे। तो आप अगर साढ़े चार इंच का गला की कटिंग करते हैं और नीचे आप दो या ढाई इंच का पैटर्न बनाओगे तो आपके साढ़े छः इंच पे गला जो होगा वो कंप्लीट होगा, तो आपका गला बहुत नीचे नहीं आएगा आगे का। पीछे का आप डीप जितना चाहो उतना रख सकते हो फ्रेंड, लेकिन इसमें हम आगे और पीछे सेम रखेंगे, बस आगे हम थोड़ा सा पैटर्न रखेंगे। तो इस तरह से हमारा एक पार्ट साइड का गला कट गया फ्रेंड तो इस तरह से हम गोल गले की भी कटिंग कर सकते हैं, boat neck की भी कटिंग है, दोनों आगे पीछे का पार्ट हमने कट कर लिया। और ये जो हमारे गले से कपड़े निकले हुए हैं बचे हुए कैनवास, अब उसी पे हम आपको पैटर्न दिखाना बताएंगे। तो तीन इंच हमने, ढाई इंच हमने इसे नीचे रखा है और यहाँ से हम डिज़ाइन बनाना बताएंगे। और इसमें बस कुछ हम कुछ नहीं, बस सिर्फ गोल डिज़ाइन जो हमारा थोड़ा सा पान जैसा शेप आता है, बस उसी डिज़ाइन को ही हम कटिंग करेंगे। और बाहर से एक इंच यहाँ हाँ भी हम निशान लगा के यहाँ भी इसकी गुलाई देंगे देंगे सिलाई के लिए। और इस तरह से इसकी कटिंग करके हम आपको दिखाते हैं कि ये कितना अच्छे से गला का पैटर्न और ये कुर्ती हमारी कट के कंप्लीट हुई है। तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर पूछना कि आपको वीडियो कैसा लगा, बताना हमें ज़रूर। Thank you for full watching.